स्टूडेंट्स, मैं इस पर्टिकुलर वीडियो में आप लोगों से cash flow from investing activities के बारे में बात करूंगा, उसके फॉर्मेट के बारे में। देखिए, इसका फॉर्मेट बड़ा ही आसान होता है। ये mainly acquisition and disposal of fixed assets जैसे मशीनरी, बिल्डिंग, फर्नीचर और उसके अलावा नॉन करंट इन्वेस्टमेंट्स या लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट्स में डील करता है और उससे रिलेटेड इनकम्स में। ठीक है बच्चों, तो इसकी जो कंटेंट्स हैं, जो इसके अंदर आइटम्स हैं, कंपोनेंट्स हैं, उसको मैंने स्प्रिड नाम दे रखा है, S P R I D, spread. Spread का एस होता है सेल ऑफ फिक्स एसेट्स और नॉन करंट इन्वेस्टमेंट, चाहे वो टेंजिबल इंटेंजिबल एसेट हो फिक्स एसेट में। P for purchase and R for rent receive, I for interest receive and D for dividend received. ठीक है बच्चों, इसमें केवल परचेज ही ऐसा है जो माइनस में आता है, बाकी सारी चीज़ें प्लस में आया करती हैं। ठीक है बच्चों, तो इस तरह से आपका जो है ये INVESTING ACTIVITIES का फॉर्मेट कंप्लीट हो जाता है। आंसर अगर पॉजिटिव आएगा तो आप समझिएगा इनफ्लो है, नेगेटिव है तो समझिएगा आउटफ्लो है। ठीक है बच्चों, spread, sale, purchase, rent receive, interest receive and dividend receive. आइए बच्चों बात करते हैं FINANCING ACTIVITIES के बारे में। और FINANCING ACTIVITIES देखिए क्या होता है, जिसके अंदर आपका क्या चीज़ आती है। इसमें आपका इंटरेस्ट, इंटरिम डिविडेंड आता है, प्रपोज डिविडेंड आता है, इंटरेस्ट ऑन डिबेंचर और लोन है, ओवरड्राफ्ट आता है, प्रपोज डिविडेंड आता है, इशू ऑफ डिबेंचर्स या शेयर्स आता है, रिडम्पशन ऑफ डिबेंचर्स या शेयर्स आता है, सिक्योरिटी प्रीमियम रिसीव्ड आता है, लोन टेकन आता है, रिपेमेंट ऑफ लोन आता है, increase in overdraft and cash credit और decrease in overdraft and cash credit आता है। तो बच्चों इसको आप जो है इतने लंबे सारे नाम जहाँ है आपको लग रहा होगा याद कैसे होगा, तो आपको एक तरीका बता देता हूँ। उसको आप I P I P I R S L R I D के नाम से याद रख लीजिए। आप इस तरह से प्रोनाउंस करिए जैसे मैं प्रोनाउंस कर रहा हूँ, I P I P I R S L R I D. <clears throat> तो पहले मैं I P का बता दूँ। पहला आई होता है इंटरिम डिविडेंड, पी होता है प्रपोज डिविडेंड, ये हुआ पहला I P. दूसरा I P में पहला होता है इंटरेस्ट पेमेंट और पी होता है प्रपोज डिविडेंड। सॉरी, ये मैंने दूसरा प्रपोज डिविडेंड गलत लिखा, that is premium on redemption. ध्यान रखिएगा बच्चों, this is premium on redemption, it's not propose dividend, this is premium on redemption of debentures और प्रेफरेंस शेयर्स। ठीक है बच्चों, ध्यान रखिएगा, I P I P मैंने आपको समझा दिया है। तो बच्चों मैंने आपको I P I P समझा दिया। I P I P का पहला आई जो होता है इंटरिम डिविडेंड होता है, पी होता है प्रपोज डिविडेंड, और फिर दूसरा I P का आई होता है इंटरेस्ट ऑन डिबेंचर लोन और ओवरड्राफ्ट, और पी होता है प्रीमियम रिडम्पशन ऑन डिबेंचर और प्रेफरेंस शेयर्स। तो I P I P हो गया। I R बड़ा आसान है, I for issue, R for redemption, issue of shares, equity या प्रेफरेंस और डिबेंचर्स, और रिडम्पशन में वही शेयर्स, प्रेफरेंस शेयर और डिबेंचर्स। ठीक है बच्चों, तो I P I P हो गया, I R हो गया। अब एस एल आर पे आ जाइए। S L R, S for security premium receive, L for loan taken, R for repayment of loan. तो I P I P I R S L R ये सब हो गया आपका बच्चों। अब आ जाइए I D पे, तो I for increase in overdraft and cash credit, D for decrease in overdraft and cash credit. तो बड़ा आसान सा नाम है बच्चों, आप याद रख लीजिए, I P I P I R S L R I D. ठीक है बच्चों, interim dividend, propose dividend, issue interest payment, premium redemption, issue redemption, security premium, loan taken, repayment of loan, increase in overdraft, decrease in overdraft. हो गया बच्चों आसानी से याद। ये है कंप्लीट फाइनेंसिंग। आप खुद समझ जाएंगे कौन सा माइनस में कौन सा प्लस है। ठीक है।
हाँ जी बच्चों तो मैंने आपको जैसे समझा दिया कि I P I P I R I R S L R I D क्या होता है। तो I P I P का आई होता है इंटरिम डिविडेंड, पी होता है प्रपोज डिविडेंड, अगला आई होता है इंटरेस्ट ऑन डिबेंचर लोन्स और ओवरड्राफ्ट, पी होता है प्रीमियम रिडम्पशन ऑन डिबेंचर और preference share, I for issue, R for redemption of shares and debentures, S L R का एस होता है सिक्योरिटी पेमेंट रिसीव, एल होता है लोन टेकन, आर होता है रिपेमेंट ऑफ लोन, आई होता है आपका इंक्रीज इन ओवरड्राफ्ट, डी होता है डिक्रीज इन ओवरड्राफ्ट। उसके अलावा कुछ एक चीज़ें हो सकती हैं जैसे शेयर इशू एक्सपेंसेस हो गया आपका, ठीक है, प्रीमियम एक्सपेंसेस हो गया जो आपने पे किए होंगे। अदरवाइज जो है ये सब चीज़ें ही रहा करती हैं 99% ऑफ the questions में जो मैंने आपको बताया है। जैसे मैंने इन्वेस्टिंग में आपको स्प्रेड बताया है और फाइनेंसिंग में I P I P I R S L R I D बताया है। तो बच्चों इससे बाहर ही नहीं होगा। इस तरह से हमारे तीनों एक्टिविटीज़ के आपको मैंने शॉर्ट फॉर्म्स बता दिए हैं और कंप्लीट कैश फ्लो स्टेटमेंट आपको इस तरह से याद हो गया। मैं जो है अब आगे डिस्कस करूंगा कि जब तीनों का रिजल्ट आ जाता है तो उसको क्या कहा जाता है। देखिए उसको कहा जाता है नेट इंक्रीज और decrease in cash and cash equivalent, जो कि इन तीनों का नेट रिजल्ट होता है A plus B plus C. हाँ तो बच्चों देखिए मैंने कहा जैसे जब तीनों का रिजल्ट आ जाता है निकल के अलग से, ऑपरेटिंग का, इन्वेस्टिंग का, फाइनेंसिंग का। ऑपरेटिंग को नॉर्मली ए से डिनोट किया जाता है और इन्वेस्टिंग को बी से और फाइनेंसिंग को सी से। तो A plus B plus C का नेट रिजल्ट कहलाता है नेट इंक्रीज और डिक्रीज इन कैश। अगर आंसर ओवरऑल पॉजिटिव आया तो net increase in cash and cash equivalents कहलाता है, अगर नेगेटिव आया तो कहलाता है decrease in cash and cash equivalents. बच्चों ध्यान रखिएगा। फिर हमें क्या करना होता है कि जो भी नेट इंक्रीज या डिक्रीज आया होता है उसमें opening balance of cash and cash equivalents plus कर देना चाहिए और वो equal to closing balance of cash and cash equivalents आना चाहिए। अगर नहीं आया तो इसका मतलब आपने कहीं ना कहीं कोई गड़बड़ करी है। अदरवाइज ये आपका सेल्फ चेकिंग हो जाती है कि अगर नेट इंक्रीज या डिक्रीज में अगर opening balance of cash and bank जोड़ दें एंड शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट या मार्केट सिक्योरिटीज, तो अपने आप आपका इक्वल टू क्लोजिंग बैलेंस आ जाएगा और इससे आपका चेक भी हो जाएगा कि आपने जो है अपने पूरा कैश फ्लो स्टेटमेंट बिल्कुल सही बनाया है। ठीक है बच्चों, मैं अपने अगले वीडियो में आपके सारे फॉर्मेट को इकट्ठा तो ऑपरेटिंग, इन्वेस्टिंग, फाइनेंसिंग को जो है एक ही मिनट के अंदर आपको देखिए रिवाइज करके रिकॉल करके दिखाऊंगा, तो ये आप इसकी, इसकी इफेक्टिवनेस समझ में आएगी आप लोगों को। बच्चों इस पर्टिकुलर वीडियो में आपको मैं बताने जा रहा हूँ कि किसी भी फिक्स एसेट की परचेज या सेल को कैसे निकाला जाता है। ठीक है बच्चों, जब आपको फिक्स एसेट के बारे में कोई एडिशनल इन्फॉर्मेशन नहीं दे रखी है तो समझ जाइएगा, अगर वो बढ़ रहा है तो परचेज मान लीजिएगा, कम हो रहा है तो अगर बहुत ही नेगेटिव नॉमिनल अमाउंट से कम हो रहा है तो take it as depreciation, otherwise अगर बड़े अमाउंट से कम हो रहा है तो take it as sale at book value. ठीक है बच्चों, आ, लेकिन अगर फिक्स एसेट के बारे में कोई एडिशनल इन्फॉर्मेशन है उसके डेप्रिसिएशन के बारे में या उसके सेल या और गेन और लॉस ऑन सेल के बारे में, तो it's better to prepare the fix asset account. तो देखिए फिक्स एसेट अकाउंट बच्चों किस तरह से बना करता है। तो फिक्स एसेट अकाउंट का जो ओपनिंग बैलेंस होता है उसको यहाँ लिखिए टू बैलेंस ब्रॉट डाउन, जो प्रीवियस ईयर का बैलेंस होता है, ये टू बैंक उसकी परचेज को रिप्रेजेंट करेगा। नॉर्मली ये ढूंढ के निकालना होता है अकाउंट बना के। अगर आपने एसेट बेची होगी तो वो बाय बैंक लिखा जाएगा उसके सेलिंग प्राइस पे। अगर जो भी आपने डेप्रिसिएशन करंट ईयर में चार्ज किया होगा एसेट पे तो वो बाय डेप्रिसिएशन के नाम से लिखेंगे। एसेट को बेचने पे अगर आपको लॉस हुआ होगा तो आप by loss on sale of asset लिखेंगे और गेन हुआ होगा तो गेन ऑन सेल ऑफ एसेट लिखा करेंगे। क्लोजिंग बैलेंस आपका कैरी डाउन में आ जाया करेगा जो करंट ईयर का बैलेंस होता है।
एक बात और याद, याद रखिएगा बच्चों कि इसमें जो मेनली फिक्स एसेट अकाउंट को बना के निकाला जाता है that is for finding out the purchase of the fixed asset. अब ये सब चीज़ें जाती कहाँ कहाँ है? परचेज ऑफ फिक्स एसेट तो इन्वेस्टिंग में चला जाता है एज ए माइनस आइटम क्योंकि पैसा गया है, सेल इन्वेस्टिंग में चला जाता है एज ए प्लस आइटम क्योंकि पैसा आया है, और डेप्रिसिएशन जाता है ऑपरेटिंग में, ऑपरेटिंग में दिलीप का पार्ट है इसलिए लॉस ऑन सेल भी दिलीप का पार्ट है, ध्यान रखिएगा, इसलिए वो भी वहाँ जाके प्लस हो जाता है। और ग्रिड गेन ऑन सेल जो है ग्रिड का पार्ट है वहाँ जाके माइनस हो जाता है। और इस केस में अगर आप अकाउंट बनाएंगे तो ओपनिंग बैलेंस और क्लोजिंग बैलेंस को कहीं नहीं लिया करेंगे बच्चों, इस बात को ध्यान रखिएगा। ठीक है बच्चों, ये तो तब हो गया जब आपका फिक्स एसेट सिर्फ आप वैसे मेंटेन करते हो, जब आपको केवल फिक्स एसेट अकाउंट को बनाना होता है। लेकिन अगर आपको फिक्स एसेट अकाउंट के साथ साथ प्रोविजन फॉर डेप्रिसिएशन अकाउंट भी बनाना होता है तो ध्यान रखिएगा बच्चों, इसमें सब कुछ सेम रहता है, बस यहाँ पर डेप की जगह आपको बाय प्रोविजन फॉर डेप लिखना होता है अगर आप इसको प्रोविजन फॉर डेप्रिसिएशन अकाउंट के साथ साथ या एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन अकाउंट के साथ साथ बनाते हैं तो। और प्रोविजन फॉर डेप में हमेशा उस एसेट का एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन लिखा जाता है जिस एसेट को बेचा गया। Accumulated depreciation of the sold asset from the date of its purchase to the date of its sale. रखिएगा बच्चों की डेप की जगह आपको एक्यूमुलेटेड डेप लिखना है of the sold asset which is sold during the given accounting year. और एक्यूमुलेटेड डेप का मतलब होता है the depreciation from the date of its purchase to the date of its sale. फिर आप एक चीज़ और ध्यान रखिएगा, उस एसेट की कॉस्ट में से उसकी एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन को हटा देना ताकि उसकी बुक वैल्यू निकल के आ सके। फिर बुक वैल्यू को सेलिंग प्राइस से कंपेयर करिएगा, अगर बुक वैल्यू बड़ी है तो लॉस हो जाएगा, सेलिंग प्राइस बढ़ा है तो गेन हो जाएगा, ध्यान रखिएगा बच्चों। ठीक है बच्चों, और फिर जो डेप्रिसिएशन होता है उसको प्रोविजनल डेप अकाउंट में लिखा जाता है। प्रोविजनल डेप अकाउंट का opening balance by balance brought down लिखा जाता है, आप देख सकते हैं। Closing balance to balance carried down लिखा जाता है, ये आप देख सकते हैं। ये टू फिक्स एसेट में वही लिखा जाता है जो accumulated debt of the sold asset है, जो आपने फिक्स एसेट अकाउंट में क्रेडिट साइड लिखा था। और जो बैलेंसिंग फिगर है वो depreciation for the current year आ जाता है। और इस केस में ये वाला डेप्रिसिएशन जाएगा आपका what do you call operating activity में दिलीप के अंदर। देखिए बच्चों, अगर फिक्स इंटेंजिबल एसेट अकाउंट बनाना पड़े जैसे पेटेंट्स का या गुडविल का, तो अगर वो तभी बनाएगा जब एडिशनल इन्फॉर्मेशन होगी। तो ओपनिंग बैलेंस यहाँ पर, क्लोजिंग बैलेंस यहाँ पर, सेल यहाँ पर, परचेज यहाँ पर, सेल यहाँ पर, गेन ऑन सेल यहाँ पर, लॉस ऑन सेल यहाँ पर। और बच्चों इस बात का ध्यान रखिएगा कि जो यहाँ पर डेप्रिसिएशन की जगह जो है अमोर्टाइजेशन वर्ड यूज़ किया जाता है इंस्टेड ऑफ वर्ड डेप्रिसिएशन। ठीक है, बाकी बिल्कुल फिक्स एसेट अकाउंट जैसा ही बनता है, ये सब कुछ सेम है फिक्स एसेट अकाउंट जैसा ही। ओपनिंग बैलेंस डेबिट साइड में, यानी जो प्रीवियस ईयर का होता है, क्लोजिंग बैलेंस कैरेट डाउन के तौर पे जो करंट ईयर का होता है, परचेज टू बैंक के नाम से, सेल बाय बैंक के नाम से, लॉस हो गया तो loss on sale of intangible asset, gain on sale of intangible asset debit side में आ जाएगा, और डेप्रिसिएशन की जगह आपका अमोर्टाइजेशन आ जाएगा। मैं एक बात और क्लियर कर दूं बच्चों कि अगर आप जो है सपोज नॉन करंट इन्वेस्टमेंट का अकाउंट बना रहे हो या लैंड का अकाउंट बना रहे हो तो उसमें सब कुछ डेबिट साइड वाली चीज़ सेम रहेगी, क्रेडिट साइड वाली चीज़ भी सेम रहेगी, बस डेप्रिसिएशन का नाम नहीं आएगा। अगर आप सिर्फ लैंड का अकाउंट बना रहे हो या फिर सिर्फ नॉन करंट इन्वेस्टमेंट का अकाउंट बना रहे हो, रीज़न यही होता है कि दोनों पे डेप्रिसिएशन लगा ही नहीं करा करता बच्चों। सही है बच्चों, तो इस बात को ध्यान रखिएगा बच्चों। I hope आपको ये चीज़ समझ में आ गया होगा। तो आपको इन्वेस्टिंग बनाने में कोई दिक्कत नहीं आएगी इन्वेस्टिंग करने में।
और बच्चों एक बार और ध्यान रखिएगा कि आपका जो <clears throat> इंटरेस्ट वाली बात होती है खासतौर पे, जैसे इससे इंटरेस्ट ऑन डिबेंचर्स है, अगर आपको इंटरेस्ट ऑन डिबेंचर के बारे में केवल वो दे रखा है, परसेंटेज दे रखी है और बताया नहीं गया कि डिबेंचर कब इशू या रिडीम हुए हैं, तो हमेशा आप डिबेंचर्स के ओपनिंग बैलेंस पे ही इंटरेस्ट निकालिया करिएगा। ठीक है बच्चों, अगर कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है about the date of issue और रिडम्पशन ऑफ डिबेंचर्स, तो हमेशा ओपनिंग बैलेंस पे ही इंटरेस्ट निकालेंगे। The same thing goes for dividend on preference share और इक्विटी शेयर्स, कि अगर कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है तो हमेशा ओपनिंग वैल्यू पे ही उनके जो है डिविडेंड निकालिएगा। ऐसे अगर इंटरेस्ट ऑन इन्वेस्टमेंट भी निकालना हो तो हमेशा ओपनिंग वैल्यू पे निकालिएगा बच्चों, जब कोई इन्फॉर्मेशन ना दे रखी हो, अदरवाइज इन्फॉर्मेशन के अकॉर्डिंग चलिएगा। और इन्फॉर्मेशन के अकॉर्डिंग चलने का मतलब इस तरह से है बच्चों कि अगर, अगर आपका डिबेंचर या जो है इशू या रिडीम साल के ओपनिंग डेट में हुआ है तो आप क्लोजिंग बैलेंस में निकालेंगे, क्लोजिंग डेट पे हुआ है तो ओपनिंग बैलेंस में निकालेंगे। अगर सपोज साल के दौरान हुआ है तो ओपनिंग डेट से लेकर डेट ऑफ इशू रिडम्पशन तक का ओपनिंग बैलेंस पे और बाकी पीरियड का क्लोजिंग बैलेंस पे। बच्चों मैंने जैसे डिबेंचर इंटरेस्ट के बारे में आप लोगों से कहा कि अगर डिबेंचर साल के दौरान कभी इशू होते हैं या लोन कभी साल के दौरान लिया गया होता है तो इंटरेस्ट कैसे निकालिए समझिएगा। फॉर एग्जाम्पल अगर आपका डिबेंचर या जो लोन है वो एक जनवरी एक जुलाई को लिया गया या इशू किया गया, तो उस केस में तीन महीने का पुराने बैलेंस में निकालेगा, नौ महीने का अगला जो है बचे हुए ना क्लोजिंग बैलेंस में निकालिएगा। अगर अक्टूबर में इशू हुआ है एक अक्टूबर को तो छः महीने का पुराने बैलेंस पे, छः महीने का क्लोजिंग बैलेंस पे। अगर एक जनवरी को इशू हुआ है तो तीन नौ महीने का ओपनिंग बैलेंस पे और तीन महीने का क्लोजिंग बैलेंस पे। ठीक है बच्चों। और एक और खास बात ध्यान रखिएगा, टाइम पीरियड वाला मैटर जो है केवल ड्यूरेशन वाला मैटर इंटरेस्ट के लिए होता है, ये बात ड्यूरेशन वाला मैटर आपका डिविडेंड के लिए नहीं होता है, क्योंकि डिविडेंड जो है वो आपका या तो ओपनिंग में निकलेगा या क्लोजिंग में निकलेगा, उसमें मंथ्स मैटर नहीं करता है, वो सीधा एक सर्टेन परसेंटेज से होल ईयर के हिसाब से निकाला जाता है, ये मान लीजिए, या टाइम पीरियड कंसिडर ही नहीं किया जाता। बस ये ध्यान रखना होता है कि ओपनिंग में निकलेगा क्लोजिंग पे। ठीक है, ओपनिंग डेट में इशू रिडम्पशन हुआ है तो क्लोजिंग पे, क्लोजिंग डेट पे इशू रिडम्पशन हुआ है तो ओपनिंग पे, इस बात को ध्यान रखिएगा बच्चों। ठीक है बच्चों, एक बात और बता दूँ बच्चों आप लोगों को कि अगर आपने इक्विटी शेयर्स पे डिविडेंड दिया है और प्रेफरेंस शेयर पे भी आपको क्वेश्चन में गिवन है, उनके डिविडेंड के बारे में कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है, तो आप अपनी तरफ से प्रेफरेंस डिविडेंड जरूर निकालिएगा बच्चों, क्योंकि प्रेफरेंस डिविडेंड अगर दिए बिना इक्विटी डिविडेंड दिया ही नहीं जाता है। तो अगर किसी भी क्वेश्चन में इक्विटी डिविडेंड दिया गया और प्रेफरेंस डिविडेंड के बारे में कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है, तो प्रेफरेंस डिविडेंड अपने आप ही उस गिवन रेट से जो क्वेश्चन में गिवन होता है, प्रेफरेंस शेयर के आगे ही वो प्रीफिक्स्ड होता है, तो उस रेट से आप जो है इंटरेस्ट डिविडेंड निकालिए और ज़रूर जो है उसको ट्रीट करिएगा ऑपरेटिंग प्लस में और फाइनेंसिंग में माइनस में। ठीक है बच्चों, इस बात को बिल्कुल ध्यान रखिएगा। और <clears throat> एक चीज़ मैं आपको और क्लियर कर दूं बच्चों कि कुछ एक जगह जो है आपको इस तरह से दे रखा होता है डिविडेंड पेबल, तो डिविडेंड पेबल जब भी दे रखा हो तो आपको ध्यान रखना है कि आपका ऑपरेटिंग में तो डिविडेंड का जो ट्रीटमेंट है वैसा का वैसे रहेगा, उससे वो अफेक्टेड नहीं होगा, इंटरिम और प्रपोज दोनों ही। लेकिन हाँ, अगर आपका डिविडेंड पेबल दिया हुआ है तो आपका जो डिविडेंड पेड आप फाइनेंसिंग में लिखते हैं तो ध्यान रखना कि जितना भी आपका डिविडेंड फॉर करंट ईयर है उसमें एक ओपनिंग डिविडेंड पेबल प्लस करके क्लोजिंग माइनस कर।
बच्चों, जैसा कि मैंने डिविडेंड पेबल के बारे में बताया कि अगर आपको डिविडेंड पेबल दे रखा है तो उससे आपका ऑपरेटिंग वाले में डिविडेंड पेड का जो ट्रीटमेंट सिखाया है एनपीबीटी में, उस पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ना ही इंटरिम डिविडेंड पे, ना प्रपोज डिविडेंड पे। लेकिन हाँ अगर डिविडेंड पेबल आपका है तो उससे फाइनेंसिंग वाला डिविडेंड पेबल पर जरूर फर्क पड़ेगा। जो आपने डिविडेंड पे किया होगा तो वो डिविडेंड पेड निकालने के लिए जिसको फाइनेंसिंग में लिखेंगे, उसमें आपका जो भी करंट ईयर का आपका डिविडेंड निकल कर आया था टोटल, उसमें से ओपनिंग डिविडेंड पेबल प्लस कर दीजिएगा, क्लोजिंग डिविडेंड पेबल माइनस कर दीजिएगा डिविडेंड पेबल, तो आपका आंसर निकल आएगा कि आपकी फाइनली फाइनेंसिंग में पे कितना करना है। ठीक है बच्चों, तो इस बात को ध्यान रखिएगा। मैंने जो जो इंपॉर्टेंट बातें बताई हैं, मैंने आपको पूरा इसमें जो है पूरा फॉर्मेट कैश फ्लो स्टेटमेंट का बता दिया है, किस तरह से सारे फिक्स एसेट अकाउंट बनाए जाते हैं। एक अकाउंट जरूर रह गया है बच्चों बताना, जैसे प्रोविजन फॉर टैक्स का, ये तब बनाइएगा जब टैक्स के बारे में कोई इन्फॉर्मेशन हो दे रखी हो अलग से। तो प्रोविजन टैक्स अकाउंट में प्रीवियस ईयर ब्रॉट डाउन के नाम से लिखिएगा, करंट ईयर कैरिड डाउन के नाम से लिखिएगा, जितना पे किया वो टू बैंक के नाम से लिखिएगा, और जितना इस साल का वो टैक्स मेड है वो आपका लिखिएगा हमेशा। बच्चों, जैसे मैंने कहा था कि मैं आपको cash flow from operating activities जो है पूरा समझा दूंगा, जो है समराइज वे में एक साथ ही। देखिए बच्चों किस तरह से करना समझा रहा हूँ मैं आपको, समझिएगा। सबसे पहले ऑपरेटिंग एक्टिविटीज जिसकी शुरुआत प्रॉफिट से होती है, फिर उसमें जी I P square plus कर दिया जाता है, जिससे आपका N P B T and extraordinary item आ जाता है। फिर दलिप प्लस करना होता है और ग्रिड माइनस करना होता है, उससे operating profit before working capital changes आ जाता है। फिर सी ए सी एल का चेंजेस लेने होते हैं, चेंज सी ए में उल्टा चलना पड़ता है, सी एल में सीधा चलना होता है, ध्यान रखिएगा बच्चों। फिर बाद में जो भी रिजल्ट निकल के आता है उसे कैश जनरेट फ्रॉम ऑपरेशन कहते हैं बच्चों। और उसमें जो है टैक्स पेड माइनस करना होता है, टैक्स रिफंड प्लस करना होता है, और एक्स्ट्रा इनकम प्लस करनी होती है, और एक्स्ट्रा लॉस माइनस करना होता है। ये सब चीज़ें पहले जो है वो टैक्स रिफंड माइनस हो चुका होता है, एक्स्ट्रा इनकम माइनस हो चुकी होती है, एक्स्ट्रा लॉस पहले प्लस हो चुका होता है। लेकिन तीनों चीज़ रेयर होती है, ध्यान रखना है बच्चों। मेनली जी I P square और टैक्स पेड से ही काम चल जाता है बच्चों। तो ये तो हो गया बच्चों आपका ऑपरेटिंग। इन्वेस्टिंग में आपको स्प्लिट का ध्यान रखना है केवल, एस फॉर सेल, फिर P for purchase, R for rent receive, I for interest receive, D for dividend receive. Financing में बच्चों आपको केवल I P, I P, I R, S L R, I D का ध्यान रखना है। I P, I P, I R, S I R, S L R, I D के बारे में ध्यान रखना होता है। Interim dividend, propose dividend, interest payment, premium redemption, issue debenture और shares, redemption debenture और shares, security receive, loan taken, repayment of loan, increase in overdraft and cash credit, decrease in overdraft और कैश क्रेडिट। ठीक है बच्चों, ये सब चीज़ें हुआ करती हैं ओवरऑल आपका फाइनेंसिंग में। तो ऑपरेटिंग, इन्वेस्टिंग, फाइनेंसिंग तीनों हो गया। ऑपरेटिंग में जी I P square, Dilip grid का ध्यान रखिए, और उसके बाद में सी ए सी एल जिसमें उल्टा सीधा अप्रोच फॉलो करनी है। उल्टा सीधा अप्रोच का मतलब होता है करंट एसेट अगर बढ़ेगी तो माइनस कर, छोटी घटेगी तो प्लस, और सी करंट एसेट में करंट लायबिलिटी में सीधा चलना है, बढ़ेगा तो प्लस, कम होगा तो माइनस। ठीक है बच्चों, बाद में टैक्स पेड माइनस कर देना है, और ये सब चीज़ें बहुत रेयर है, ध्यान रखना, इनकी जरूरत कम बहुत ही कम पड़ने वाली है। स्प्रेड का आपका sale, purchase, rent receive, interest receive और डिविडेंड रिसीव है, और ये ग्रिड का ही आपका आर आई डी है, ध्यान रखिएगा बच्चों। और फाइनेंसिंग में I P, I P, I R, S L R, I D होता है, इससे फाइनेंसिंग का रिजल्ट निकल आता है। तो मैंने पूरे ऑपरेटिंग, इन्वेस्टिंग और फाइनेंसिंग में एब्रीवेटिव फॉर्म में आपको समझा दिया, और I hope आप लोग समझ में आ भी गया होगा बच्चों।
आ, फिर मैंने बच्चों आपको बता दिया कि जो इनका नेट रिजल्ट होता है उसे नेट इंक्रीज या decrease in cash and cash equivalents कहा जाता है। अगर आंसर पॉजिटिव आया तो net increase in cash and cash equivalents कहा जाएगा, जिसको नंबर डी से रिप्रेजेंट करते हैं। ऑपरेटिंग को ए से, इन्वेस्टिंग को बी से और फाइनेंसिंग को सी से, A plus B plus C equal to D, यानी नेट इंक्रीज या डिक्रीज डिपेंड करता है इन तीनों के नेट रिजल्ट पर ओवरऑल। ठीक है बच्चों, और फिर इसमें opening balance of cash and cash equivalent plus कर दिया जाता है, जिसके अंदर cash balance, bank balance, marketable securities या शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट जरूर आते हैं, ध्यान रखिएगा बच्चों, जिन्हें हम करंट इन्वेस्टमेंट भी कहते हैं। और आ, <clears throat> वो equal to closing balance of cash and cash equivalent आना ही चाहिए। इससे आपके सेल्फ चेकिंग हो जाता है कि आपने अपना पूरा आंसर सही किया है या नहीं किया है। ठीक है बच्चों, तो जी I P square आपको क्लियर हो गया है, दिलीप ग्रिड आपको क्लियर हो गया है क्या होता है, सी ए सी एल के ऑपरेशन आपको क्लियर हो गई है। याद रखना प्रॉफिट में जी I P square plus करने के बाद आपका N P B T and E I आता है, फिर दिलीप ग्रिड्स के बाद आपका operating profit before working changes आता है, फिर सी ए सी एल के बाद आपका कैश जनरेट फ्रॉम ऑपरेशन आता है और टैक्स पेड माइनस करते ही आपका नेट रिजल्ट आ जाता है। इन्वेस्टिंग में स्प्लिट के बाद आपका नेट रिजल्ट आता है और फाइनेंसिंग में I P I P R S L R I D के बाद आपका नेट रिजल्ट आता है, I P I P R S L R I D. तो बच्चों जैसा मैंने इस प्रोविजन टैक्स के बारे में बताया, जो प्रीवियस ईयर का बैलेंस है वो यहाँ लिखिए, करंट ईयर का यहाँ लिखिए, जितना टैक्स पे किया है वो यहाँ आ जाएगा, जितना प्रोविजनल टैक्स मेड है वो यहाँ आ जाएगा। आपको या तो पेड की इन्फॉर्मेशन वगैरह की या मेड की इनमें से कोई एक दे रखा होगा, दूसरा अपने आप निकल जाएगा बच्चों। मेड या प्रोवाइडेड एक ही बात होती है, ध्यान रखिएगा बच्चों। मेड कह लीजिए या प्रोवाइडेड कह लीजिए, एक ही बात है। और यहाँ रखना ये प्लस होता है एनपीबीटी में, नेट प्रॉफिट बिफोर टैक्स में जो जी I P square का पी है वो ये वाला है। ठीक है बच्चों, ध्यान रखिएगा। और टैक्स पेड जो आखिर में माइनस होता है फिर वो ये वाला आएगा, ना कि प्रीवियस ईयर को इस केस में। ठीक है बच्चों, तो इतना जरूर ध्यान रखिएगा प्रोविजन टैक्स के बारे में। आ, मैं एक चीज़ और आपको क्लियर कर दूं बेटा बच्चों की, कभी कभार क्या होता है कि आपको एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन अकाउंट का बैलेंस दे रखा होता है, एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन अकाउंट या प्रोविजनल डेप्रिसिएशन अकाउंट, मगर एसेट के परचेज सेल के बारे में कोई फर्दर नीचे इन्फॉर्मेशन नहीं दे रखी होती है, तो प्रोविजनल डेप्ट के डिफरेंस से ही डेप्रिसिएशन फॉर द ईयर निकल आता है। लेकिन अगर अगर एसेट के बारे में एडिशनल इन्फॉर्मेशन है तो एसेट का अकाउंट भी बनाइए और प्रोविजनल डेप्ट का भी अकाउंट बनाइए। ठीक है बच्चों, वरना एसेट के डिफरेंस से अगर वो इन्फॉर्मेशन नहीं है तो एसेट डिफरेंस से परचेज और प्रोविजनल डेप्ट के डिफरेंस से डेप्रिसिएशन ऑफ करंट ईयर।